Hello my dear children and welcome to your favourite channel Mint Talk India, जिसमें हम मज़ेदार एक्टिविटी के साथ आपके चैप्टर को पढ़ते हैं। तो आज हम पढ़ रहे हैं आपके NCERT class 2 math magic का chapter number 9 My Funday, and this is part 2 video, जिसमें हम गेम्स एवरी डे से आगे के चैप्टर को पढ़ेंगे और हमारा टाइम टेबल पढ़ना सीखेंगे। इस चैप्टर के बाकी पार्ट्स के वीडियो लिंक्स आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर आप क्लास 2 मैथ मैजिक का प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं Mint Talk India channel में। But before we start today's class, here is a short introduction about me. So let us see कि हमारे टाइम टेबल में किस दिन कौन-कौन से पीरियड्स होते हैं। आप स्कूल में पहुंचते हो, वहाँ पे असेंबली होता है। असेंबली होने के बाद पहली बार जो आपका क्लास स्टार्ट होता है, that is your first period. आपकी क्लास टीचर मैडम आती है, अटेंडेंस लेती है और फिर बेल बज जाती है, मैम चली जाती है। दैट मीन्स बेल बजते ही सेकेंड पीरियड स्टार्ट हो जाता है। उसी तरह third, fourth, fifth, sixth period इस तरीके से लिखा हुआ है। बीच में एक बार लंच ब्रेक भी होता है जिसमें हम हमारा टिफिन बॉक्स खाते हैं, टेस्टी टेस्टी। एंड हियर ऊपर से नीचे तक डेज लिखे हुए हैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. For example Wednesday को फिफ्थ पीरियड क्या है, तो हम क्या करते हैं, वेडनेसडे के यहाँ से लेके फिफ्थ पीरियड में यहाँ तक हम जाते हैं और वहाँ पे जो सब्जेक्ट लिखा होता है वेडनेसडे का फिफ्थ पीरियड ईवीएस का सब्जेक्ट है। तो इसी चीज़ के ऊपर हमारे नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Look at the timetable of class second A and fill in the table. Periods, drawing, drawing period on which days, कौन कौन से दिन में ड्राइंग पीरियड है। तो यहाँ पे ट्यूसडे को थर्ड पीरियड में एक ड्राइंग पीरियड है, उसी तरह थर्सडे के थर्ड पीरियड में भी ड्राइंग पीरियड है और सैटरडे के थर्ड पीरियड में ही ड्राइंग पीरियड है। So we will write Tuesday, Thursday and Saturday, जिसमें टी, टी और एस कैपिटल होगा क्योंकि ये दिनों के नेम है। उसके बाद हमें देखना है कि म्यूजिक पीरियड कौन से दिनों में है। तो देखिए मंडे के लास्ट सिक्स्थ पीरियड में एक म्यूजिक पीरियड है, उसके बाद थर्सडे के सिक्स्थ पीरियड में एक म्यूजिक पीरियड है और उसके नीचे फ्राइडे को भी सिक्स्थ पीरियड में एक म्यूजिक पीरियड है। So we will write Monday, Thursday and Friday. Games कौन से दिनों में है, तो मंडे के थर्ड पीरियड में एक गेम्स है, उसके बाद वेडनेसडे के थर्ड पीरियड में भी एक गेम्स है और उसके बाद फ्राइडे के थर्ड पीरियड में गेम्स है। So we will write Monday, Wednesday and Friday. Last है लाइब्रेरी, जब हम स्टोरी बुक्स पढ़ते हैं वो कौन कौन से दिन में है। तो यहाँ पे ट्यूसडे के सिक्स्थ पीरियड में एक लाइब्रेरी पीरियड है, उसके बाद वेडनेसडे के सिक्स्थ पीरियड में भी लाइब्रेरी पीरियड है और देन सैटरडे के सिक्स्थ पीरियड में भी लाइब्रेरी पीरियड है। So we will write Tuesday, Wednesday and Saturday को लाइब्रेरी पीरियड है। उसके बाद आपके क्लास के खुद के टाइम टेबल को देख के आपको इन क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं। In your class on which days do you have a games period. तो अपने टाइम टेबल में देखिए कि गेम्स पीरियड आपके क्लास में कौन कौन से दिन में है। मे बी मंडे को और फ्राइडे को होगा। उसके बाद how many children would like to have a games period every day. Class में कितने बच्चों को रोज़ एक गेम्स पीरियड चाहिए? चलिए हाथ खड़ा कीजिए। May be all the children. उसके बाद क्वेश्चन है what games do you play in your games period. तो बहुत सारे बच्चे फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं, पकड़न पकड़ाई खेलना पसंद करते हैं। आप कौन सा गेम खेलना पसंद करते हैं, आपको यहाँ पे वो लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन है on which days do you have a drawing period. आपके टाइम टेबल में कौन से दिनों में ड्राइंग पीरियड है, उन दिनों के नाम आपको देखे लिखते हैं। जैसे वेंसडे और थर्सडे को होगा तो आपको उन डेज के नाम लिखने हैं। उसके बाद आपको उन दिन का नाम लिखना है जिसमें म्यूजिक पीरियड होंगे। Do you have a music period? Definitely होगा। छोटे छोटे बच्चों को भी म्यूजिक बहुत पसंद है। If yes on which days, कौन से दिन में है, तो उस दिन का नाम लिखना है। मे बी ट्यूसडे को होगा तो आपको उस डे का नाम लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन है which day of the week do you like best at school. At school में आपको कौन सा दिन है जो सबसे ज्यादा पसंद है? तो मे बी वो सैटरडे होगा, क्योंकि सैटरडे को मोस्टली केंद्रीय विद्यालय के बच्चे फन डे मनाते हैं, एक्टिविटीज करते हैं। तो आपके स्कूल में कौन सा दिन सबसे बेस्ट है आपके लिए स्कूल में, वो वाला दिन आपको लिखना है। दिनों के बारे में, डेज के बारे में तो हमने बात कर ली। अब हमारा फेवरेट मंथ कौन सा है? So we have total 12 months in one year, जनवरी से लेकर दिसंबर तक। और इनको अगर हम नंबर्स दे देंगे तो जनवरी होगा नंबर वन, फरवरी होगा नंबर टू, मार्च होगा नंबर थ्री एंड लास्ट में दिसंबर होता है नंबर ट्वेल्व। चलिए पढ़ते हैं कि इन बच्चों के फेवरेट मंथ क्या क्या हैं। One day Sona, Arjun and Zeba were talking about their favourite months. एक बच्चे ने कहा कि मुझे तो मई और जून का महीना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि तब समर सीजन होता है, हमें मैंगोज खाने को मिलते हैं। लेकिन दूसरा बच्चा बोलता है मुझे तो दिसंबर पसंद है क्योंकि तब हम क्रिसमस मनाते हैं, केक खाते हैं, सांता क्लॉज बनाते हैं, सांता क्लॉज आते हैं और हमें बहुत सारे गिफ्ट देते हैं। लेकिन इस लड़की ने, सोना ने कहा कि मुझे तो जुलाई और अगस्त ज़्यादा पसंद है क्योंकि मुझे बारिश पसंद है। उस टाइम रेनी सीजन होता है और बारिश में छपंग छपंग करना, नाव चलाना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। तो आपको कौन सा फेवरेट मंथ है? That is our question number one.
Which month do you like the best? आप सभी बच्चों को जो फेवरेट मंथ होगा आप वही इस जगह पे लिखेंगे। अगर मेरी बात करें तो मुझे अक्टूबर नवंबर का महीना सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि इस टाइम दिवाली और दशहरा का टाइम होता है, हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं उस समय। उसी को हमें नीचे लिखना है why do we like, I like to enjoy Dussehra and Diwali holidays. उसके बाद है draw what you like to do in your favourite month. तो जैसे मुझे नवरात्रि पसंद है तो मैंने नवरात्रि से रिलेटेड एक ड्राइंग कुछ इस तरीके का बना दिया है। तो आपको जो भी मंथ पसंद है और उसमें क्या खास आप करते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पे ड्राइंग करना है। उसके बाद है फिल इन द टेबल। क्या आपको पता है कि जो भी फल और सब्जी आपका फेवरेट है वो पूरे साल भर हमें नहीं मिलता। For example what I like the best में फ्रूट है, मुझे आम सबसे ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये खट्टा खट्टा हम चटनी भी बना सकते हैं कच्चे मैंगो से, और पके हुए मैंगो तो वैसे ही मीठे होते हैं खाने के लिए। लेकिन ये मेरा फेवरेट है, लेकिन ये हमें पूरे साल भर नहीं मिलता। Month in which it comes, ये गर्मी के सीज़न में ही हमें मिलता है और गर्मी का सीज़न मई और जून महीने में ही ज़्यादा मैंगो हमें मिलते हैं। उसी तरीके से आपको जो भी फल पसंद है उसका नाम लिखना है। अगर आप बनाना लिख रहे हैं तो वो तो आपको सारे महीने पूरे साल भर मिलता है, लेकिन मैंगो की तरह अगर कोई फल आपको पसंद है वो अपने पेरेंट्स से पूछ के लिख सकते हैं कि वो किस महीने में ज़्यादा मिलता है। उसी तरह वेजिटेबल, जैसे मुझे मटर बहुत पसंद है, मटर से बनी हुई मटर पुलाव, मटर पनीर, वाह। लेकिन मटर भी मुझे पूरे साल भर नहीं मिलता, ये मुझे मोस्ट सर्दियों के समय मिलता है, नवंबर दिसंबर के महीने में ही ज़्यादा मटर मिलता है। तो आपका फेवरेट वेजिटेबल कौन सा है? फूलों की बात करें तो बहुत सारे फूल तो साल भर उगते हैं, लेकिन कुछ कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जैसे गेंदे का फूल, मैरीगोल्ड, ये भी सर्दियों के मौसम में ही ज़्यादा खिलते हैं, जैसे दिसंबर जनवरी। तो उसी तरीके से आपका भी जो भी फ्लावर फेवरेट हो उसका नाम लिखना है और फिर वो कौन से महीने में ज़्यादा आपको नज़र आता है वो लिखना है। उसके बाद हमें फेस्टिवल्स के बारे में लिखना है जो हमारा फेवरेट है। स्कूल की छुट्टी होती है और हम बहुत मज़ा करते हैं। You have to write the names of five festivals that you और your friends celebrate and also you have to write the months in which these festivals come. जैसे यहाँ पे फोटो में बच्चे क्या खेलते हुए नजर आ रहे हैं, H O L I, Holi का फेस्टिवल कितना फेवरेट होता है बच्चों का, रंग बिरंगे कलर्स और पानी से भरी हुई पिचकारी। और होली का फेस्टिवल ज्यादातर मार्च के टाइम पे ही आता है और अगर हमारे फाइनल एग्जाम सब तक खत्म हो जाते हैं तो होली के मजे हम और थोड़ा ज्यादा ले सकते हैं। उसी तरीके से दशहरा अक्टूबर में ज़्यादातर उसके डेट्स होते हैं, दिवाली ज़्यादातर नवंबर के टाइम में ही मनाया जाता है, उसी टाइम पे इनके डेट्स होते हैं। क्रिसमस फिक्स्ड डेट होता है, दिसंबर के ट्वेंटी फिफ्थ को हम क्रिसमस मनाते हैं। उसी तरह संक्रांति पूरे इंडिया में मनाया जाता है लगभग जनवरी के महीने में। तो ये तो है कुछ मेरे फेवरेट, जो आपके पर्सनल फेवरेट हो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं।
एक और ड्राइंग वाला question, draw a scene of any of the festivals. तो यहाँ पे मैंने कुछ फेस्टिवल्स के ड्राइंग बना के दिए हैं, जैसे क्रिसमस का ड्राइंग, ये वाला भी हैप्पी मैरी क्रिसमस का ड्राइंग है। उसके बाद दिवाली फेस्टिवल का ड्राइंग। देन कुछ लोग संक्रांति के दिन बहुत एंजॉय करते हैं, उस टाइम हम मीठे चावल से बनाए हुए बहुत सारे रेसिपीज बनाते हैं, नए नए चावल बनते हैं उस टाइम पे, तो उसका ड्राइंग भी कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं। और अगर आपका फेवरेट फेस्टिवल होली है तो उसका ड्राइंग भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। बहुत सारे साउथ इंडिया में रहने वाले बच्चे पोंगल बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं, तो उसका ड्राइंग भी बच्चे इस तरीके से बना सकते हैं। जनवरी से लेकर दिसंबर तक हमें सभी मंथ्स का स्पेलिंग भी अच्छे से लर्न करना पड़ेगा और उसी के ऊपर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, names of some of the months are missing in the list given below. Missing का मतलब नीचे जो लिस्ट गिवन है यहाँ पे कुछ मंथ्स के नाम नहीं है और उन मंथ्स के नेम को हमें लिखना है। Fill in the names of those months. So we have to start reading from January, February, March. March का स्पेलिंग है M A R C H March. April, May, M A Y May. June, July, J U L Y July. August, September, October, November, N O no V E M Vem B E R बर, नवंबर, एंड द लास्ट में है December. Look at the calendar to find out. अब अपने सामने रखे हुए कैलेंडर की तरफ देखिए और बताइए। Number A, which is the first month of the year. First मतलब नंबर वन वाला मंथ, कौन से मंथ में ईयर शुरू होता है? वो है जनवरी, J A N U Janu, A R Y अरी। Next is which month comes after March. After मतलब बाद में, मार्च के बाद में कौन आता है? जनवरी से काउंट कीजिए, January, February, March, April. So we have to write A P F R I L ril, April. Number C is which month comes before August. Before मतलब पहले वाला, अगस्त के पहले वाला मंथ कौन सा है? काउंट कीजिए, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, मतलब अगस्त के बिफोर में आता है जुलाई, जे यू जू एल वाई ली, जुलाई। इसके बाद वाला question, which is the last month of the year. किसी भी साल का लास्ट वाला महीना कौन सा है? वो है दिसंबर, D E D C E M same B E R बर, दिसंबर। जब हम मैरी क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं और हैप्पी न्यू ईयर की तैयारी करते हैं, लेकिन सभी महीनों में फरवरी सबसे डिफरेंट है, अलग है। पता है क्यों? क्योंकि आप किसी भी कैलेंडर में अगर देखेंगे तो सभी मंथ्स के आखिरी दिन में या तो 31 डेज नजर आएगा, नहीं तो 30 30 डेज नजर आएगा। लेकिन फरवरी ही एक ऐसा मंथ है जो सिर्फ 2 8 28 नहीं तो चार चार साल के बाद टू नाइन ट्वेंटी नाइन डेज का ही होता है। ये मंथ कभी भी थर्टी वन नहीं तो थर्टी डेज का नहीं होता और इसीलिए फेब्रुअरी डिफरेंट है। ऐसे ही और कुछ मज़ेदार चीज़ें हम जानेंगे in our part three video. So stay tuned, we will meet very soon. Thank you very much, bye bye.